हेलो एवरीवन, कैसे हो गाइस आप सभी? आशा करती हूँ सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज की क्लास में मैं आपको करवाने जा रही हूँ उत्तरी भारत का विशाल मैदान। देखो भाई, हाँ, इससे पहले हमने हिमालय पर्वत पूरा कंप्लीट पढ़ लिया, हमने प्रायद्वीपीय पठार पढ़ लिया, तटीय मैदान पढ़ लिए, पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, इनको पढ़ लिया, थार मरुस्थल के बारे में पढ़ लिया। अब हमारा रहता है उत्तरी भारत का विशाल मैदान। उत्तरी भारत के विशाल मैदान की बात की जाए तो इसे एक नाम से और जाना जाता है, जिसे कहते हैं भाई, इसे एक नाम से और जाना जाता है जिसका नाम है सिंधु गंगा ब्रह्मपुत्र। वन मिनट, ठीक है, तो इसे सिंधु सिंधु गंगा और ब्रह्मपुत्र के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, किसे? उत्तरी भारत के विशाल मैदान को। क्यों? क्योंकि देखो सिंधु नदी इंडिया के नॉर्थ में से, ब्रह्मपुत्र नदी ईस्ट से, और फिर गंगा आपकी बहती है इसके इंडिया के सेंटर से, तो इन तीनों नदियों से ही मिलकर बना है, इन्हीं के द्वारा लाए गए जो अवसाद है, जो सेडिमेंट है, उनसे मिलकर बना है आपका उत्तरी भारत का विशाल मैदान। इसलिए इसे सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र का के मैदान के नाम से भी जाना जाता है। इसके विस्तार की बात करें तो भाई जो इसका विस्तार है वो बत्तीस सौ किलोमीटर है और इसकी चौड़ाई डेढ़ सौ से तीन सौ किलोमीटर है। ठीक है, तो इसका जो विस्तार है यानी ये जो फैला हुआ है, अगर हम बात करें तो वो बत्तीस सौ किलोमीटर में फैला हुआ है और डेढ़ सौ से तीन सौ किलोमीटर ये चौड़ा है। वहीं अगर देखें इसमें जलोढ़ों के जलोढ़ों का निक्षेप, जलोढ़ यानी सेडिमेंट जो भी अपने साथ बहा कर लाते हैं, जलोढ़ मिट्टी भी जिसे बोलते हैं, तो इन जलोढ़ों का जो निक्षेप है वो 2000 मीटर की गहराई तक मिलता है। तो जलोढ़ों का निक्षेप 2000 मीटर की गहराई तक मिलता है। अम्बाला के पास आसपास यानी हरियाणा का जो अम्बाला है उसके आसपास की भूमि इस मैदान में जल विभाजक का काम करती है। यानी माना जाता है कि अम्बाला की जो जल भूमि है वो सिंधु मैदान को अलग रखती है, गंगा वाले मैदान को अलग रखती है। तो जो अम्बाला है भाई, अम्बाला के आसपास की भूमि इस इस मैदान में जल विभाजक का काम करती है, यानी दोनों ही वाटर बॉडीज़ को अलग अलग करती है। सात लाख वर्ग किलोमीटर एरिया में ये फैला हुआ है। कितने किलोमीटर एरिया में? सात लाख वर्ग किलोमीटर एरिया में ये उत्तरी भारत का विशाल मैदान फैला हुआ है। अगर इसकी बात करें तो ये जो मैदान है भाई, पूर्व की ओर तो आपका बहुत पतला है और पश्चिम की ओर इसकी चौड़ाई ज़्यादा है। तो जैसे जैसे पूर्व की ओर जाते हैं इसकी चौड़ाई कम होती चली जाती है, तो ये संकरा होता चला जाता है, यानी पतला होता चला जाता है। ठीक है, तो ये थी कॉमन सी चीज़ें जो कि उत्तरी भारत के विशाल मैदान के बारे में आपको पता होनी चाहिए। अब आगे जो आता है धरातलीय स्वरूप के आधार पर इसे चार भागों में बांटा जाता है। देखो ये जो चार भाग है ना, इनसे आपका एग्जाम में हर बार क्वेश्चन आता है और बच्चे काफ़ी कंफ्यूज भी रहते हैं, तो आज की क्लास के बाद कंफ्यूजन खत्म हो जाएगी। धरातलीय स्वरूप के आधार पर हम बात करें तो भाई इसे चार भागों में यानी फोर पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। एक आता है भाबर प्रदेश। भाबर प्रदेश जिसकी चौड़ाई आठ से छः किलोमीटर होती है और बड़े बड़े शंकरे और पत्थर वाला एरिया होता है, यानी पथरीला एरिया होता है भाबर वाला, जिसमें बड़े बड़े पत्थर होते हैं। और इन पत्थरों के नीचे क्या होता है, जो रिवर बहती आ रही होती है ना, वो इन पत्थरों के नीचे दब जाती है, छिप जाती है। तो ये कहा जाता है कि भाबर प्रदेश में रिवर जो है वो क्या होती है भाई, विलीन हो जाती है, छिप जाती है। सिंधु नदी से लेकर तीस्ता नदी का जो क्षेत्र है, वो जो सिंधु नदी से शुरू होता है और तीस्ता नदी तक का जो क्षेत्र है वो आपका भाबर प्रदेश ही है और ये आपका उपजाऊ एरिया नहीं है, ये आपका उपजाऊ एरिया नहीं है। तो भाबर प्रदेश की बात करें तो इसमें आपको इतना याद रखना है, जो भाबर प्रदेश है उसमें बड़े-बड़े जो पत्थर होते हैं वो वाला एरिया होता है और इन पत्थरों के नीचे जो नदियाँ हैं वो छिप जाती है, नदियों का पानी खो जाता है, ठीक है। और ये किस से किस नदी के बीच में है, तो भाई ये सिंधु नदी से शुरू होता है और ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी तीस्ता नदी तक ये फैला हुआ है और उपजाऊ नहीं है ये एरिया खेती बाड़ी की दृष्टि से, ठीक है। तो इतनी बातें आपको लर्न रखनी है भाबर के बारे में। भाबर के बाद आता है तराई वाला एरिया। तो देखो बड़े बड़े पत्थरों के बाद आता है छोटे छोटे पत्थर वाला एरिया। तो भाबर का दक्षिण वाला पार्ट यानी भाबर से निचले वाला पार्ट और अत्यधिक आर्द्रता के कारण दलदल वाला पार्ट होता है ये, यानी ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा होती है तो दलदली सा एरिया होता है। नदियाँ पुण्य धरातल पर प्रकट हो जाती हैं। इस वाले पार्ट में जो रिवर्स हैं वो पुण्य धरातल पर आ जाती हैं, पुण्य सरफेस एरिया पर आकर प्रकट हो जाती है, रिवर पुण्य दिखने लग जाती है धरातल पर। घने वन प्रदेश, जैव विविधता का विशाल भंडार, ये सारा इसी तराई प्रदेश की ही विशेषता है। तो बहुत ज़्यादा जंगल और उसके साथ साथ जैव विविधता देखने को मिलती है, बायोडाइवर्सिटी वाला विशाल भंडार, ये सब चीज़ें यहाँ देखने को मिलती हैं। तो नदियाँ यहाँ पर पुण्य प्रकट हो जाती है। भाबर से आपको याद रखना है कि नदियाँ विलीन किस एरिया में होती है, भाबर में, और पुण्य प्रकट किस एरिया में होती है, तराई एरिया में। तो ये चीज़ें आपको लर्न रखनी है। नेक्स्ट आता है बांगर क्षेत्र। बांगर क्षेत्र की बात करें तो बाढ़ का पानी यहाँ पर नहीं पहुँचता। बांगड़ यानी बाढ़ का पानी, बांगड़ यानी हरियाणा का कहते हैं ना अधिकतर एरिया ऐसा जो बांगड़ एरिया है, तो जहाँ पर बाढ़ का पानी नहीं आता, जो ज़्यादा उपजाऊ भी नहीं होता। कंकर और रेत इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में देखने को मिलते हैं। तो क्या होते हैं ज़्यादातर? कंकर और रेत। स्थानीय भाषा में इसे भूड़ कहते हैं, स्थानीय भाषा में इसे भूड़ कहते हैं। बहुत कम उपजाऊ होता है और रबी की फसल के लिए बेस्ट होता है। रबी की फसल जैसे गेहूँ वगैरह जो आपकी सर्दियों में बोई जाती है ना, वो वाली जो एग्री फसलें हैं, क्रॉप्स हैं आपकी, उनके लिए बेस्ट होता है बांगड़ एरिया, क्योंकि उनको पानी कम चाहिए होता है। और बांगड़ एरिया एक ऐसा ही एरिया होता है जिसमें पानी की कम मात्रा होती है और कंकर और रेत अधिक मात्रा में होते हैं, ठीक है। इतनी बात आप याद रखो। बांगड़ एरिया को ही पुराने जलोढ़ मैदान कहते हैं। पुराने जलोढ़ मैदान क्यों कहते हैं? क्योंकि ये पुरानी मिट्टी के बने मैदान होते हैं। उसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा खादर प्रदेश। खादर प्रदेश इन्हें नवीन जलोढ़ मैदान कहते हैं। खादर प्रदेश को क्या कहेंगे? नवीन जलोढ़ मैदान यानी नए जलोढ़ मैदान के नाम से जाने जाते हैं। इन्हें नए कछारी मैदान भी बोलते हैं। हर वर्ष यहाँ पर बाढ़ आती रहती है, हर वर्ष। इन्हें कछारी प्रदेश या बाढ़ का मैदान भी कहते हैं। खरीफ के लिए अच्छा होता है ये जो खादर प्रदेश होता है वो खरीफ के लिए अच्छा होता है। खरीफ यानी गर्मियों में जो बोई जाती है ना फसलें, जैसे आपका धान है, चावल है, जो गर्मियों में बोए जाते हैं, जिनको ज़्यादा पानी चाहिए होता है, ज़्यादा उपजाऊ मिट्टी चाहिए होती है, तो ऐसी फसलों के लिए, ऐसी क्रॉप्स के लिए बेस्ट होता है खादर एरिया, जो कि जिनमें हर साल बाढ़ का पानी आता है, पानी अच्छा होता है, नई मिट्टी जम जाती है, बाढ़ के पानी के साथ एक मिट्टी की परत आती है जो उपजाऊ होती है, तो बहुत अधिक उपजाऊ एरिया होता है। पंजाब में ऐसे एरिया को बेत के नाम से जाना जाता है। गॉट it? तो आपने चारों चीज़ें समझ ली है ना। देखो सिंपल सी बात है, एक बार और रिवाइज कर लो। भाबर को बोलेंगे बड़े बड़े पत्थरों के नीचे जो नदियाँ वो विलुप्त हो जाती हैं, बड़े बड़े पत्थरों में नदियाँ खो जाती है। सिंधु नदी से तीस्ता नदी का तक का एरिया होता है, उपजाऊ नहीं होता। तराई जो एरिया होता है भाई वो भाबर के साउथ वाला एरिया होता है, दलदल वाला पार्ट, नदियाँ दोबारा धरातल पर दिखने लगती हैं, घने वन प्रदेश यहाँ देखने को मिलती है और जैव विविधता का भी विशाल भंडार मिलता है। बांगर एरिया होता है, बाढ़ का पानी नहीं पहुँचता, पुरानी हाँ, जलोढ़ मैदान होते हैं, कंकर और रेत ज़्यादा होती हैं, इन्हें भूड़ कहते हैं, बहुत कम उपजाऊ होता है, रबी के लिए अच्छा होता है। खरीफ होता है नवीन जलोढ़ मैदान, हर वर्ष यहाँ बाढ़ आती है, हर वर्ष यहाँ बाढ़ आती है, इन्हें कछारी प्रदेश या बाढ़ का मैदान भी कहते हैं। खरीफ के लिए बहुत अच्छा होता है ये खादर एरिया, पंजाब में इन्हें बेत के नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो भाबर, भाबर, तराई, बांगर और खादर, ये चारों आपको टर्म अच्छी तरीके से लर्न होनी चाहिए, क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Pgt और Tgt बोथ are students ध्यान से सुन लो, ये इनसे क्वेश्चंस आपके बनते ही बनते हैं। अब नेक्स्ट आता है भाई पंजाब के दोआब के बारे में। देखो दोआब क्या होता है थोड़ा ये समझ लो। दो नदियों के जो बीच का पार्ट होता है, जो बीच का एरिया होता है, उसे दोआब कहते हैं। दो नदियों के बीच का क्षेत्र दोआब कहलाता है। ठीक है, जैसे सिंधु और झेलम। अब क्वेश्चन कैसे आएगा, आपसे पूछेगा सिंधु और झेलम के बीच कौन सा दोआब है, तो सिंधु और झेलम के बीच सिंधु के नाम से ही दोआब है, सिंधु सागर दोआब। झेलम और चिनाब के बीच छाज दोआब, ठीक है, छाज दोआब। चेनाब और रावी के बीच रेचना दोआब, रावी और व्यास के बीच बारी दोआब। तो सिंधु और झेलम के बीच सिंधु सागर दोआब, झेलम और चिनाब के बीच छाज दोआब, चिनाब और रावी के बीच रेचना दोआब, रावी और व्यास के बीच बारी दोआब। तो ये सारे दोआब आपको लर्न होनी चाहिए। आगे आता है ब्यास और सतलुज। ब्यास और सतलुज के बीच है भाई बिस्त दोआब। कौन सा? बिस्त दोआब। सिंधु सागर, छाज दोआब और रचना दोआब, ये अब पाकिस्तान में, पहले सारे इंडिया में थे पार्टीशन से पहले, आफ्टर पार्टीशन ये आपके पाकिस्तान में चले गए हैं। सिंधु सागर, छाज और रेचना दोआब, ठीक है, तो इनको आप लर्न रखना। अब आते हैं भाई आपके मैदान, यानी जो उत्तरी भारत का विशाल मैदान है, अलग-अलग एरियाज में उसे अलग-अलग नाम से जाना जाता है। सबसे पहले हम बात करें पंजाब हरियाणा का मैदान, सतलुज और यमुना विभाजक भी इसे कहते हैं। ठीक है, पंजाब हरियाणा और दिल्ली में है। देखो पंजाब जो हरियाणा का मैदान है, ये जो पंजाब हरियाणा का मैदान है ये आपके पंजाब और हरियाणा स्टेट में ही पड़ता है। सतलुज और यमुना नदी के बीच जल विभाजक का काम करता है, सतलुज और यमुना नदी को अलग-अलग करता है ये मैदान, और ये आपका दिल्ली भी पड़ता है इसके अंदर। नेक्स्ट आता है राजस्थान का मैदान।
राजस्थान का मैदान अरावली के पश्चिम से भारत पाकिस्तान सीमा तक है। अरावली के पश्चिम में भारत और पाकिस्तान सीमा तक है राजस्थान का मैदान। इसके टू पार्ट्स है, एक है मरुस्थली, एक है अर्ध मरुस्थली। अर्ध मरुस्थली पार्ट जिसको स्टेपी क्षेत्र भी कहते हैं, अर्ध मरुस्थली भाग को ही राजस्थानी बांगड़ के नाम से भी जाना जाता है। और मरुस्थली भाग मारवाड़ का जो एरिया है, मारवाड़ का पार्ट माना जाता है मरुस्थली भाग। बंगाल की बांगर की सतह पर मिलने वाली जो झील होती है उसे पलाया झील, उसे सार कहलाती है। क्या कहते हैं उसे? सार भी कहते हैं। प्रमुख झीलें जैसे सांबर, डिडवाना, लून कसार, कुचामन, डेगाना और सांबर, ये सारी बड़ी बड़ी झीलें आपकी सारी राजस्थान में ही पड़ती हैं। सारी की सारी इसी मैदान में आती हैं जिसका नाम है राजस्थान का मैदान। नेक्स्ट आता है भाई गंगा का मैदान। अब ये गंगा का मैदान कहाँ से कहाँ तक है? तो ये आपका देखो उत्तर प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल तक पूरा फैला हुआ है। अब जो गंगा का मैदान है इसकी दाएँ और बाएँ यानी लेफ्ट और राइट साइड पे कुछ रिवर्स हैं। तो राइट साइड की बात करें तो राइट साइड पर पड़ती है भाई यमुना और सोन नदी, दो रिवर हैं यमुना और सोन। और अगर लेफ्ट की बात करें तो लेफ्ट पर है आपकी गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी। ठीक है, गोमती, घाघरा, गंडक, कोसी बाएँ किनारे की हैं और यमुना और सोन दाएँ किनारे पर बहती हैं। इसके तीन उपभाग हैं गंगा के मैदान के आगे चल के तीन पार्ट्स और हैं। सबसे पहला आता है ऊपरी गंगा का मैदान। ऊपरी गंगा के मैदान की बात करें तो 100 मीटर की समोच्च रेखा इसकी पूर्वी सीमा बनाती है। देखो ये समोच्च रेखा क्या होती है? समोच्च रेखा यानी समान ऊंचाई वाले एरियाज को दिखाने वाली रेखा को समोच्च रेखा कहते हैं। तो 100 मीटर की जो रेखा है समोच्च रेखा, वो इसकी पूर्वी सीमा बनाती है। तो कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि इसके पूर्वी भाग में 100 मीटर की ऊंचाई पर है। इसकी अगर ऊंचाई की बात करें तो भाई वो 100 से 300 मीटर है। नेक्स्ट आता है मध्य गंगा का मैदान। मध्य गंगा का जो मैदान है वो आपका पूर्वी यूपी और बिहार में पड़ता है। पश्चिमी सीमा इसकी पश्चिम में 100 मीटर की समोच्च रेखा बनाती है पश्चिमी सीमा। घाघरा, गंडक, कोसी, खादर, ये सारी आपकी मध्य गंगा के मैदान की ही विशेषता है। और सिंपल सी बात है, खादर भूमि है तो बहुत उपजाऊ है, तो खेती बाड़ी इन सब चीज़ों के लिए काफ़ी ज़्यादा क्या है ये बेनिफिशियल है। अब इसके बाद आता है निम्न गंगा का मैदान। निम्न गंगा का मैदान जिसे संपूर्ण, जो कि संपूर्ण आपके वेस्ट बंगाल में फैला हुआ है निम्न गंगा का मैदान। तो ये आपको तीनों मैदान लर्न रखना, ऊपरी गंगा का मैदान, मध्य गंगा का मैदान और निम्न गंगा का मैदान। आगे आता है भाई हमारा लास्ट ब्रह्मपुत्र का मैदान। ब्रह्मपुत्र का मैदान जिसे असम घाटी के नाम से भी जाना जाता है, मेघालय पठार और हिमालय पर्वत के बीच ये बिल्कुल पतला सा मैदान है। ठीक है, मेघालय के पठार, मेघालय जो राज्य है वहाँ पर और उत्तर पूर्वी स्टेट्स में और हिमालय पर्वत के बीच बिल्कुल पतला सा मैदान है जिसे कहते हैं ब्रह्मपुत्र का मैदान। तो ये सारे मैदान आपके उत्तरी भारत के विशाल मैदान के ही पार्ट्स हैं। ठीक है, गंगा का मैदान, ब्रह्मपुत्र का मैदान, राजस्थान का मैदान, पंजाब हरियाणा का मैदान, तो ये सारे आपको पता होनी चाहिए। और इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है जहाँ से क्वेश्चन आता ही आता है, वो है भाई भाबर, तराई, बांगर और खादर, इनसे आपके क्वेश्चंस बनते ही बनते हैं।
अब इसके बाद नेक्स्ट आता है हमारा द्वीप समूह। आप सबको पता है भारत में दो ही द्वीप समूह है, एक अंडमान निकोबार, दूसरा लक्षद्वीप। अंडमान निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी के द्वीप टर्शरी पर्वतमाला के विस्तार है। जो बंगाल की खाड़ी के जो द्वीप माने हैं, जितने भी आइलैंड आपके बंगाल की खाड़ी में, वो टर्शरी पर्वतमाला के में माने जाते हैं। उसके साथ लैंडफॉल द्वीप, ये अंडमान निकोबार अंडमान निकोबार का उत्तरी द्वीप है, ठीक है। लैंड, जो लैंडफॉल द्वीप है, लैंडफॉल द्वीप है, वो आपके अंडमान निकोबार का उत्तरी द्वीप है। नारकोंडम, सुसुप्त और बैरन द्वीप, ये भी सक्रिय आपके ज्वालामुखी है, ये भी आपके अंडमान निकोबार में ही पड़ते हैं नारकोंडम, ठीक है। और सुसुप्त और नारकोंडम, सुसुप्त, ये सारे आपके ज्वालामुखी के नाम हैं अलग अलग, ठीक है। और बैरन द्वीप पर भी ज्वालामुखी है, जो भारत का एकमात्र एक्टिव वोल्केनो माना जाता है, जो कि बैरन द्वीप पर है। अंडमान द्वीप की सबसे ऊंची चोटी है भाई सैंडल पीक। सैंडल पीक अंडमान की सबसे ऊंची चोटी है। देखो बैरन द्वीप से भी रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है और सैंडल पीक भी पूछी जा चुकी है, अंडमान की सबसे ऊंची चोटी का नाम बताइए। और लैंडफॉल द्वीप से भी क्वेश्चन आ चुका है कि अंडमान निकोबार का सबसे उत्तरी द्वीप का नाम बताइए, लैंडफॉल द्वीप। ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में आ चुके हैं। उसके बाद हुगली नदी के मुहाने पर गंगा सागर द्वीप भी स्थित है। हुगली नदी कौन सी है भाई? कोलकाता आपका हुगली नदी पर ही बसा हुआ है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में आ चुका है। और कोलकाता हुगली नदी के मुहाने पर बसा हुआ है और वहीं पर आपका आइलैंड भी है, गंगा सागर आइलैंड। यहाँ पर आपका न्यू मुरे द्वीप भी स्थित है। उसके बाद हम बात करें पंबन द्वीप। पंबन द्वीप आपका मन्नार की खाड़ी में स्थित है, ठीक है। ये सारे आइलैंड एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। पंबन द्वीप मन्नार की खाड़ी में ही स्थित है। आंध्र प्रदेश के निकट श्री हरिकोटा द्वीप पुलकिट झील में स्थित है। पुलकिट झील में श्री हरिकोटा द्वीप स्थित है, जो कि आंध्र प्रदेश में है। नेक्स्ट हेयर द्वीप। हेयर द्वीप तूतीकोरन से चार किलोमीटर की दूरी पर एक प्रवाल द्वीप है, यानी समुद्री कोरल द्वीप है। हेयर द्वीप तूतीकोरन से चार किलोमीटर की दूरी पर है। मध्य अंडमान, अंडमान निकोबार का सबसे बड़ा द्वीप है मध्य अंडमान द्वीप। अगर एग्जामिनर पूछे अंडमान निकोबार का सबसे बड़े द्वीप का नाम बताइए तो राइट आंसर होगा मध्य अंडमान द्वीप। माउंट हेरियट और हैवलोक ये भी आपके प्रमुख द्वीप है अंडमान निकोबार के। तो ये सारे आइलैंड आपको याद रखने होंगे। पंबन द्वीप, ठीक है, लैंडफॉल द्वीप, आपका गंगा सागर द्वीप, श्री हरिकोटा द्वीप, हेयर द्वीप, माउंट हेरियट या हैवलोक द्वीप। तो सारे आइलैंड आपको लर्न रखने हैं किस आइलैंड के पार्ट्स हैं। नेक्स्ट आता है लक्षद्वीप समूह, अरब सागर में पड़ता है। अरब सागर में जो लक्षद्वीप समूह है वो प्रवाल द्वीपों के समूह है। प्रवाल द्वीप यानी कोरल के, ठीक है, समुद्री कोरल के हैं ये समूह। मूंगा जीवों के जो समुद्री जीव होता है ना मूंगा, उसके अस्थि अस्थि पंजरों से निर्मित है ये हाँ, जीव। आंद्रोत द्वीप लक्षद्वीप का बड़ा द्वीप है। आंद्रोत जो आइलैंड पड़ता है, वो लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप है। अमीनी द्वीप, अमीनी द्वीप भी लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप समूह है। जो अमीनी दीवी है वो भी क्या है, लक्षद्वीप का सबसे बड़ा द्वीप समूह है। जैव विविधता के भी यहाँ पे विशाल भंडार हैं। जो एक बार क्वेश्चन पूछा गया था, बताइए कि मुंबई सागर किस द्वीप पर बसा है? तो मुंबई सागर भाई आपके सालसेट द्वीप पर बसा है। किस द्वीप पर बसा है? सालसेट द्वीप पर बसा है। उसके बाद खेदिया बेट और आलिया बेट नर्मदा और ताप्ती, नर्मदा और ताप्ती नदियों के मुहाने पर स्थित है। ठीक है, खेदिया बेट और आलिया बेट नर्मदा और ताप्ती नदियों के मुहाने पर स्थित है। तो ये भी आपका खेदिया बेट और आलिया बेट, ये भी लर्न रखना किस पर स्थित है। तो भाई लक्षद्वीप समूह में बात करें तो आपके यही सारे आइलैंड्स आपको लर्न रखने होंगे। आंद्रोत आइलैंड, अमीनी द्वीप, उसके अलावा आपका सालसेट द्वीप जिसमें मुंबई शहर बसा है, खाद खदिया बेट, आलिया बेट, ये सारे आपको लर्न रखने होंगे। गॉट it? तो यहाँ पर हमारा टॉपिक कंप्लीट होता है। यहाँ पर आपको मैंने पूरा टॉपिक करवा दिया है तीन वीडियोस में, जिसमें आज हमने पढ़ा है द्वीप समूह। ठीक है, द्वीप समूह के अलावा हमने पढ़ा भा, उत्तरी भारत का विशाल मैदान। उसके साथ साथ हमने क्या किया भाई, उसके साथ साथ मैंने आपको हिमालय पर्वत डिटेल में पढ़ा दिया है, आपको प्रायद्वीपीय पठार पढ़ा दिया है। तो कैसी लगी वीडियो ये कमेंट बॉक्स में आप मुझे ज़रूर बताना। अगर किसी भी बच्चे को T G T, S S T, P G T और नेट के नोट्स चाहिए तो मुझे व्हाट्सअप पे मैसेज कर सकता है। व्हाट्सअप पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी नोट्स की, बट ये पीडीएफ पेड रहेंगी। उसके साथ साथ आपको अगर पीजीटी और नेट ज्योग्राफी का पेड कोर्स चाहिए तो आप अचीवर्स अकेडमी ऐप ज्वाइन कर कीजिए। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए have a nice day, okay bye bye, see you.